शादियों का सीजन आ गया है और इस बार शादी के सीजन में ये सूट हैं जो आजकल काफी Trend में हैं। अगर आपको नहीं पता है तो आप video को अच्छे से देख लें, एक भी डिजाइन को मिस मत करना क्योंकि ये डिजाइन बहुत प्यारे प्यारे हैं। आप इन डिजाइन को देखने के बाद ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगी कि ये डिजाइन आपने इससे पहले क्यों नहीं देखे, क्यों नहीं बनाए, क्योंकि ये डिजाइन ही इतने खूबसूरत हैं। इसलिए ही बोला है आप एक भी डिजाइन को मिस मत करना, वरना तो बाद में पछताओगी। जब भी कभी आपको शादी में जाना होता है, चाहे वो शादी आपकी फैमिली में हो, रिश्तेदारी में हो या फ्रेंड की हो, तो जिसकी शादी हो रही है उसकी शादी बस एक ही बार होगी। यानी आपको उसकी शादी में ऐसी ड्रेस पहननी चाहिए कि आप खूबसूरत के साथ-साथ कंफर्टेबल रह सकें। कंफर्टेबल रहना इसलिए जरूरी है क्योंकि शादी में जाने के बाद हो सकता है आपने जो ड्रेस पहनी है वो ड्रेस अगर कंफर्टेबल नहीं है तो आप इतनी ज्यादा बोर हो जाएं कि वहां से आपको शादी छोड़कर भागना पड़े। और अगर आपकी ड्रेस कंफर्टेबल है और खूबसूरत भी है तो आप शादी को ऐसे एंजॉय कर सकती हैं जैसे आपकी फ्रेंड या फैमिली वाले एंजॉय करेंगे, या उनसे भी अच्छा एंजॉय कर सकती हैं। अब बात आती है इन सूट की, इन ड्रेस की जो हम इस video में दिखा रहे हैं। देखो ये जो सूट हम आपको इस video में दिखा रहे हैं ये खूबसूरत तो बहुत हैं, प्यारे तो बहुत हैं, अच्छे तो बहुत हैं, लेकिन कंफर्टेबल आपके हिसाब से रहेंगे या नहीं वो आप खुद डिसाइड करेंगी। आपको कैसे डिसाइड करना है? नंबर एक, आप सबसे पहले ये फाइनल करें कि आपको शादी में क्या पहनना है, यानी प्लाजो सूट बनवाना है, शरारा ड्रेस बनवानी है, या फिर long frock, long gown, sari, kurti palazzo, कौन सी ड्रेस आपको पहननी है। जब आपके माइंड में ये बात सेट हो जाएगी कि आपको शरारा ड्रेस पहननी है या प्लाजो ड्रेस पहननी है, फिर आप आए फैब्रिक के ऊपर। फैब्रिक आप मौसम के हिसाब से सेलेक्ट करें। जैसे अगर आप सर्दी के मौसम में ले रही हैं, सर्दी के मौसम में शादी में जा रही हैं, तो फैब्रिक आपका थोड़ा सा अच्छी क्वालिटी के साथ साथ मोटा भी होना चाहिए, ताकि उसको पहनने के बाद आपको ठंड ना लगे, सर्दी ना लगे। और अगर आप गर्मी के मौसम में कहीं शादी या पार्टी में जा रही हैं तो ऐसे में आपको गर्मी के मौसम के लिहाज से ही फैब्रिक को सेलेक्ट करना चाहिए। इन बातों को ध्यान में रखने से आप अपनी ड्रेस में कंफर्टेबल रह सकती हैं और बहुत इंजॉय कर सकती हैं। बस आज के video में इतना ही।